Hello my dear student, welcome to channel SIMS official. I am your librarian teacher Reeta ma'am और मैं इस चैनल पर लेकर आते रहती हूँ आपके लिए बहुत सारी स्टोरियाँ। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, जिससे आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो स्टार्ट करते हैं आज की स्टोरी जिसका नाम है Sundar Kaun. डियर स्टूडेंट, ये कहानी है फिफ्थ क्लास में पढ़ने वाली, पांचवी कक्षा में पढ़ने वाली सीमा नाम की लड़की की। वह पढ़ने लिखने में तो बहुत ज़्यादा कमज़ोर थी, बस उसकी एक ही विशेषता थी कि वह दिखने में बहुत ज़्यादा सुंदर थी, इसीलिए उसकी लोग तारीफ़ किया करते थे। सीमा को इस बात का घमंड भी हो गया था और वह ऐसी लड़कियों से नफरत करती थी जो सुंदरता में उससे कुछ कम थी। उसे सबसे अधिक वंदना से नफरत थी। ये देखिए बच्चों, ये वंदना नाम की लड़की है और जो सीमा है वो इसी लड़की से बहुत ज़्यादा नफरत किया करती थी क्योंकि यह इसका रंग थोड़ा काला था। मगर बच्चों, वंदना का स्वभाव तो इतना अच्छा था कि वह किसी से कुछ भी नहीं कहती थी। वह बहुत ज़्यादा सीधी सादी थी। वंदना भोली भाली लड़की थी और पढ़ने लिखने में भी होशियार थी। सभी टीचर्स उससे बहुत ज़्यादा प्यार करती थी और घर में माँ भी उससे बहुत खुश कर रहती थी क्योंकि बच्चों को अपने माँ के काम में हाथ भी बंटवाती थी और जो है वह अपना सारा काम मन लगा कर करती थी। वह बड़ी सफाई पसंद थी, उसे हमेशा साफ सुथरी जगह पसंद थी और वह भी हमेशा साफ सुथरी ही रहा करती थी। लेकिन जो बच्चों सीमा थी वह दिन भर खेला करती थी। अब जो होता है अर्धवार्षिक हाफ ईयरली के एग्ज़ाम जो है नट निकट आ जाते हैं और वह इस बात की चिंता भी नहीं करती। एक दिन सीमा सवेरे गेंद लेके घर से बाहर निकली। उसके पापा ने नई गेंद लेकर आए थे, इसलिए वह बहुत ज़्यादा सीधी थी। वह अपनी सहेली दिव्या के घर गई तो दिव्या से कहा उसने कि दिव्या उस उस समय दिव्या पढ़ रही थी। वह बोली, सीमा उससे दिव्या से आओ आओ खेलने चलते हैं। दिव्या बोली, बाहर खेलने मैं नहीं जा सकती हूँ, मेरे अभी पढ़ने का समय है, मैं शाम को खेलने जाऊँगी, अभी नहीं खेल सकती हूँ। इस बात से वह परेशान हो जाती है और उसके घर से चली जाती है। अब वह अपनी दूसरी सहेली मीना के घर जाती है, मगर मीना जो होती है मम्मी के काम में हाथ बंटवा रही होती है, सफाई कर रही होती है। तो सीमा कहती है मीना से, चलो चलो खेलने चलते हैं, अभी सफ़ाई मत करो। इस पर जो है सीमा कहती है, चलो चलो जल्दी चलो। अब मीना कहती है, नहीं नहीं, मैं अभी सफ़ाई कर रही हूँ, अभी मम्मी का काम में हाथ बटवा रही हूँ, अभी मैं नहीं जा सकती हूँ। अब वह सीमा उदास होने लगती है और वह कहती है कि इन सबको क्या हो गया है, सभी को किताबें पढ़ना अच्छा लगता है और सफ़ाई करना अच्छा लगता है, मगर किसी को खेलना अच्छा क्यों नहीं लगता है। अब वह वही वहाँ से भी चली जाती है। अब सीमा दरवाजे पर जा ही रही होती है, तब मीना अपनी मम्मी से कहती है, देखो ना मम्मी, ये कितनी कामचोर लड़की है, ये तो देखो हमेशा खेलती ही रहती है। यह सब बात वह सीमा सुन लेती है और उसको बहुत ज़्यादा बुरा लगता है। और मीना यह भी कहती है, देखो देखो मम्मी, यह तो वंदना को हमेशा काली बिल्ली काली बिल्ली कह के चिढ़ाती रहती है, लेकिन देखो वो तो बहुत अच्छी लड़की है, वो तो बहुत अच्छे से बोलती है और मुझे तो वो बहुत अच्छी लगती है। और ये देखो इतनी सुंदर तो है लेकिन किसी काम की तो है नहीं है। यह सब बातें भी वो सुन लेती है। अब सीमा को इस बात का बहुत ज़्यादा दुख होता है। वह कुछ ही दूरी पर जाती है, रास्ते में केले का छिलका पड़ा हुआ होता है। ये देखिए प्यारे बच्चों, केले का छिलका पड़ा होता है। अब वह गिर जाती है। अब उस जो वंदना होती है वह दूर खड़ी हुई होती है, वह उसका दुख नहीं देखती है, वह उसको उठाने के लिए आ जाती है। ये देखिए प्यारे बच्चों, उठा रही है और कहती है कि अरे तुम्हें चोट तो नहीं आई। और इस पर जो होती है सीमा की आंखों में आंसू आ जाते हैं। वह कहती है कि मैं तुम्हारे साथ इतना बुरा बर्ताव किया, मैंने तुम्हें काली बिल्ली काली बिल्ली कहकर बुलाया और तब भी मैं जब गिर गई तो तुमने मेरी सहायता की, मुझे उठाने के लिए आ गई। तो इस बात पर वह बहुत ज़्यादा रोती है और कहती है कि मुझे माफ़ कर दो। अब वंदना कहती है, अरे दोस्त कभी माफ़ी नहीं मांगा करते हैं, दोस्त तो दोस्त होते हैं, दोस्त कभी माफ़ी नहीं मांगते। कोई बात नहीं, तुम मेरी दोस्त ही तो हो ना। इस इस बात की घटना से वह सीमा नाम की जो लड़की थी वह बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है। अब वह उसे कभी भी नहीं चिढ़ाती है, बहुत ज़्यादा प्यार से रहती है। तो प्यारे बच्चों, इस कहानी से आपको क्या शिक्षा मिलती है? बच्चों, इस कहानी से आपको शिक्षा मिलती है, सुंदरता रंग से नहीं गुणों से होती है। आई होप बच्चों कि ये स्टोरी आपको अच्छी लगी होगी। Thank you, bye bye.